वन शॉट फिरी फाइर की ऐसी बला और दुख जो ट्रेनिंग राउंड में तो खतम हो जाता है लेकिन CS और VR में मत पूछो, खुदी देख लो अब ऐसी पस्तिती का सामना करने के बाद बस यही लगता है वन शॉट गया तेल लेने, छाती टैब, सिंदाबाद तो सुनो यह सब टोटकू को छोड़ो, यह कुछ बैग ज्यानिक तरीके, इनसे तुम 100% वन शॉट सीख जाओगे जिन में से यह दो ऐसे हैं, अगर तुम यह नहीं सीख पाए, तो तुम वन शॉट मारी नहीं सकते चेहदो कि यह जूट है अल्मोस्ट 90% से ज़्यादा, तुमारा वन शॉट एम लोग पे डिपेंट करता है अगर तुमारा एम हेड पे लोग हुआ, तो बन देगी एक गुली में पेटी बन जाएगी और नहीं लोग हुआ, तो कोई बाड़ी बात नहीं सामने बला तुमारी पेटी बना देगा लेकिन प्रस नहीं यहां पर उठता है कि तुम कैसे हमेशा आटोमेटिक खोपड़े भी एम लोग करो वैल उसके लिए तुम्हें नमबर टू यानी फाइर बटन की ट्रिक्स आने चाहिए क्यों क्योंकि फाइर बटन और एम लोग का बहुत ही तगड़ा वाला रिलेशेंशिप है और अगर एक भी गड़वडाया फिर तो लग्या तुमारा वन शॉट तो देखो एम को आटमेटिक हेड पर लोग करने के लिए तुम्हें अपना एम वाइट यानी इनेमी से दूर रखना है और इनेमी जिस डारेक्शन में मूवमेंट कर रहा है उसी डारेक्शन में तुम फाइर बटन को ड्रैक करना है जैसा कि तुम बैक्ग्राउंड में द ड्रैक डारेक्शन और एम प्लेसमेंट तो आगया लेकिन अगर तुम्हें इने यूज करने के टेक्निक ही नहीं आती तो तुम्हारे क्या ही वन शोट लगेंगे और इसी टेक्निक को सीखने के लिए तुम्हें अपने सेटिंग्स में एक बहुत ही बड़ा चेंजिस करना पड़ेगा और वो है गन स्विच जी हाँ गन स्विच के यूज से ही तुम्हारा फिरिस्टाइल मुवमिंट के साथ सद वन शोट हेड वहती इंप्रूब हो जाएंगे जैसा कि तुम हैंड कैम में देख रहे हैं और अब लास्ट टिप्स जो अगर तुम फॉलो नहीं करत तुम उपर की जितनी भी बताएगे टिप्स तुमारे किसी काम में नहीं आएंगी और वो है प्रैक्टिस तुमको जादा से जादा इन सभी चीजों की प्रैक्टिस करने हैं तभी तुम सही से वन शोट सीख पाऊगा और प्रैक्टिस करने के लिए तुम एक बेस्ट कस्टम हुडी चाहिए होगा और बेस्ट कस्टम हुडी की वीडियो को देखने के लिए तुम लेफ्ट साइट वाली वीडियो पर देख सकते हो